Hey, hi guys, this is Vaibhav, welcome to Adda247. Hello दोस्तों, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग आप सभी को। और भाई आज हम लोग बात करने वाले हैं deaflympics के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपने डेली आजकल न्यूज में सुन रहे होंगे deaflympics में देश ने नाम रोशन किया, यहाँ के धुरंधरों ने नाम रोशन किया। और तो और अभी आपने देखा होगा कि पीएम मोदी के साथ जितने भी एथलीट थे उन्होंने पिक्चर शेयर किया था। पीएम मोदी ने भी अपने सोशल मीडिया पर और तो और न्यूज में भी हाईलाइट होकर आया था। तो दोस्तों आपके आने वाले एग्जाम के लिए यहां से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। और यहां पर आपको दिख रहा होगा सबसे पहला पॉइंट हम वही क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं कि Brazil ready to host Deaflympics for first time. दोस्तों ये 30 अप्रैल का हेडलाइन है। इन इनसाइड द गेम्स एक आप ई ई मीडिया है, उसके थ्रू ये आप देख सकते हो, यानी कि ब्राजील सबसे पहली बारी, सबसे फर्स्ट टाइम क्या करने जा रहा है, deaflympics को होस्ट करने जा रहा है। यानी कि यहां, यानी जो deaflympics हुआ जो 1 से लेके 15 मई तक का हुआ था दोस्तों, ये इवेंट था 1 मई से लेके 15 मई तक का इवेंट दोस्तों, ये पहली बारी ब्राजील में होस्ट किया गया। तो दोस्तों आइए बात करते हैं और इस deaflympics के बारे में और डेप्थ में जानते हैं, ठीक है। उससे पहले सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे 24वें deaflympics का, यानी कि जो 2021 में होने वाला था, लेकिन कोविड कॉम्प्लिकेशंस की वजह से इसको ट्रांसफर कर दिया गया 2022 में। सेम एज जैसे टोक्यो ओलंपिक, टोक्यो ओलंपिक क्या था, टोक्यो ओलंपिक होने वाला था, ठीक है, जस्ट उसको भी ट्रांसफर कर दिया गया था। तो वही सेम चीज यहां भी है दोस्तों, 21 में होने वाला था, यानी कि इसको ट्रांसफर कर दिया 2020। लेकिन आज भी इसको बोलते हैं क्या, क्या अभी जब इसका लोगो और इसका सब कुछ देखोगे तो यहां पे लिखा ही होगा ट्वेंटी फोर्थ deaflympics 2021, जो कहां हुआ था, यहां पे नाम देखो लिखा हुआ है कैक्सियो डोसल ब्राजील। कहां पर हुआ था, तो ब्राजील में, ठीक है। तो आते हैं दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें, बहुत सारी चीजें हम लोगों को जाननी होगी यहाँ पर। उसके बारे में सबसे पहले हम लोग जान जाते हैं deaflympics के बारे में, कब से स्टार्ट हुआ, पहली बारी कब हुआ, कौन कंडक्ट कराता है, और तो और, और तो और कितने साल पर ये इवेंट होता है, ये ढेर सारी चीजें। तो आइए बात करते हैं। तो guys, the Deaflympic are more than just the world second oldest multi, multiple sports game after the Olympic. यानी दोस्तों ओलंपिक के बाद मल्टीपल गेम का, ठीक है, दूसरा, विश्व का दूसरा सबसे ओल्डेस्ट मल्टीपल स्पोर्ट्स गेम्स है ओलंपिक के बाद कौन, तो वह है Deaflympic. They are also among the world fastest growing sport. यानी कि दोस्तों ये दुनिया में बड़ी तेजी से स्पोर्ट्स बढ़ता जा रहा है, यानी कि ये deaflympics की बात करें तो द deaflympic पहले ये जाना जाता था world games for the deaf and international games for the deaf, इन दोनों के नाम से जाना जाता था deaflympics को।
Are an International Olympic Committee sanction event. दोस्तों ये international IOC, International Olympic Committee के द्वारा सैंक्शन इवेंट है ये, यानी कि किसकी बात कर रहे हैं, deaf ओलंपिक, इसको सैंक्शन यही करता है, आईओसी ही करता है। दोस्तों अगर हम बात करें the deaf Olympic are held every 4 year, यानी कि इसके पहले कब हुआ होगा, तो 2017 में हुआ होगा, सत्रह चार इक्कीस, इक्कीस में ना होके 22 में हुआ, कोविड कॉम्प्लिकेशंस की वजह से, जैसा कि आपको पता होगा एक साल पोस्टपोन हुआ था। ठीक है दोस्तों, formal international competition in deaf sports began with, with 1924 Paris silent games, यानी कि सबसे पहली बार ये इवेंट हुआ था 1924 में। Organised by the committee international des sports des sords, यानी CISS, जिसको हम लोग अब इंग्लिश की बात करें, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, हम अपने लैंग्वेज में क्या बोलेंगे, the international committee of sports for the deaf. यही इसको, इस इवेंट को, इस deaf ओलंपिक को कंडक्ट कराता है कौन, और सैंक्शन कौन करता है, इंटरनेशनल ओलंपिक इसको सैंक्शन करता है। हर 4 साल पर यह इवेंट होता है और ओलंपिक के बाद दूसरा सबसे बड़ा मल्टीपल स्पोर्ट वाला गेम इवेंट है कौन, deaf ओलंपिक। क्लियर है दोस्तों? सबसे पहली बार ये ऑर्गेनाइज किया गया था किस वर्ष, 1924 में। और साथियों हम आपको बताना चाहेंगे कि विंटर, इसका एक समर है, ये जो चल रहा है आप यहाँ पे देख रहे होंगे इस लोगों में लिखा भी है समर, समर 24th deaf Olympic. ये जो लोगो आपको दिख रहा है इसमें देखो यहाँ पे एक जगह लिखा है समर, ये समर का रहा है। अगर हम विंटर की बात करें तो विंटर भी दोस्तों 1900 किस, किस ईयर में सबसे पहली बार आया, 1949 में सबसे पहली बारी कंडक्ट कराया गया था विंटर deaf ओलंपिक। क्लियर है दोस्तों? तो आपको इतनी पॉइंट यहां से याद रखना है। ये जो हमारा बेसिक क्या था deaf ओलंपिक, जहां से हम लोग स्टार्टिंग से अगर हम बात करें तो। अब दोस्तों बात आती है बाकी का, आज हम लोग बात करने वाले हैं सबका सब ट्वेंटी फोर्थ समर deaf ओलंपिक के बारे में, यानी कि ब्राजील वाला। दोस्तों India's largest ever contingent to compete in twenty fourth summer deaf Olympic. ये जो आपको दिख रहे होंगे ये सबसे बड़ा जत्था, कुनबा जत्था बोलेंगे, कॉन्टिजेंट मतलब जत्था कह लो आप, सबसे बड़ा जत्था, सबसे ज्यादा एथलीट जा रहे हैं 24वें समर deaf ओलंपिक में गए थे पार्टिसिपेट करने ब्राजील में दोस्तों। ठीक है, इस अब बात करते हैं कितने लोग गए थे, क्या था, तो इसके बारे में बात करते हैं दोस्तों। India is all set to compete in the 24th Summer Deaf Olympics to be held in Caxias do Sul, Brazil from 1st May. 1 मई से स्टार्ट होना था दोस्तों, 1 मई से लेके 15 मई तक का ये इवेंट था साथियों, ये आपको याद रखना है। ठीक है, a strong Indian contingent of 65 athlete, यानी कि 65 एथलीट की पूरी टीम, एक जत्था जो गया था, रवाना हुआ था ब्राजील के लिए deaf ओलंपिक में। ठीक है, will be participating in the games, जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था खेल में। It is the largest and the youngest contingent ever, ये लंबा और सबसे युवा, युवा कॉन्टिजेंट बोला जा रहा है अब तक का।
अभी तक का देश का, इंडिया का, to participate in the deaf Olympic. Deaf Olympic में पार्टिसिपेट करने वाला अभी तक का पहला ऐसा कॉन्टिजेंट है जो सबसे युवा है और सबसे ज्यादा 65 एथलीट गए थे दोस्तों। आपको सी बात है 65 बहुत बड़ा मैटर करता है, ठीक है, वो भी डीफ ओलंपिक में, जिसका कोई क्रेज नहीं है, बहुत सारे लोग हमारे यहाँ जानते भी नहीं इसको, ठीक है, उसमें। और दोस्तों केवल इतना ही नहीं, इंडिया ने झंडा भी गाड़ा। क्या देखते हैं, इसके बारे में बात करते हैं और सारी चीजें देखते हैं दोस्तों। जो समर ओलंपिक था जो ब्राजील में हुआ, ठीक है, जो ट्वेंटी फोर्थ समर deaflympics था, अगर इसकी बात करें हम तो दोस्तों इसमें टोटल 11 स्पोर्ट्स के लिए इंडिया के लोग, यानी टोटल 11 स्पोर्ट्स एथलीट गए थे हमारे यहाँ पे, जो किसके लिए थे? Athletics, badminton, judo, golf, karate, shooting, swimming, tennis, table tennis, taekwondo and wrestling. इन इन सब पार्टिसिपेट यानी कि इन सभी डिसिप्लिन्स में हमारे लोग पैंसठ जो दोस्त गए थे इन्होंने पार्टिसिपेट किया इन द लास्ट. अब गाइस फिर से थोड़ा फ्लैशबैक में चलते हैं। क्या फ्लैशबैक है मेरे साथियों? In the last deaf Olympic 2017, जैसा कि हमने बोला 21 में होने वाला था, चार साल पर होता है, तो भैया पिछला 17 में ही हुआ होगा और ये 2022 में तो पोस्टपोन कर दिया गया था। टर्की में हुआ था। कहां पर? टर्की। टर्की कैपिटल क्या है? अंकारा। करेंसी क्या है? लीरा। याद रखना। India clinch the total of five medal. India ने टोटल फाइव मेडल जीते हैं। 2017 वाले की बात की जा रही है, 17 वाला, अभी हम 21 वाला यानी कि 2022 में जो अभी हुआ है इसके बारे में तो बात ही नहीं किया कितने मेडल आए। ये 2017 वाली बात की जा रही है। इंडिया ने टोटल पंद्रह, सॉरी माफ कीजिएगा, पांच मेडल जीता था इंडिया ने, जिसमें एक गोल्ड, एक सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज थे। याद रखना दोस्तों। यहां कुछ गिव टेक अवे कर लेना, यानी कि देख लेते हैं इंपॉर्टेंट टेक अवे क्या है। इंडिया होल्ड नाइन्थ पोजीशन, इस बार की बात हो रही है 2022 यानी कि 21 वाला आ, समर ओलंपिक की आ, पर deaflympics की बात हो रही है। नाइन्थ पोजीशन था इंडिया का, चौबीसवां संस्करण था और समर deaflympics कहां पर हुआ था, जिसमें यूक्रेन, यूक्रेन ने टॉप यानी सबसे पहले पोजीशन पर रहा था यूक्रेन, फॉलोड बाय यूएस और ईरान, यानी कि यूक्रेन टॉप पर रहा, यूएस और ईरान इसके पीछे रहे, दूसरे पर यूएस, तीसरे पर ईरान रहा। ठीक है। The event was opened by Michelle Bolsonaro, Michelle Bolsonaro the first lady of Brazil. Guys Brazil के, ब्राजील की फर्स्ट लेडी यानी कि जायर बोल्सोनारो, गाइस ये हमारे यहाँ पे 26 जनवरी पे चीफ गेस्ट भी रह चुके हैं। जायर बोल्सोनारो, इनकी धर्मपत्नी मिशेल बोल्सोनारो ने इसका इनॉग्रेशन किया था, यानी कि इसकी ओपनिंग सेरेमनी में इन्होंने कह सकते हो फ्लैग ऑफ किया था। कौन? तो मिशेल बोल्सोनारो, क्योंकि ब्राजील में हुआ तो ऑफकोर्स सी बात है। अब आते हैं दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट सबसे बड़ी बात जो हम लोग को अपडेट रखना है guys, the motto of the 2021 deaf Olympic, 2021 deaf Olympic का मोटो क्या था दोस्तों? The sports comes from to our hearts. ठीक है दोस्तों, sports come from the our hearts, ये आपको याद है, ये मोटो है 2021 deaflympics का। और दोस्तों आगे की बात करें, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है, हमने आपके लिए इसके लिए एक शॉर्ट्स भी बनाया था, इनफैक्ट आपको याद होगा तो याद होगा, हमने बताया था खेलो इंडिया यूथ यूनिवर्सिटी गेम्स का मैस्कट क्या था? वीरा। ठीक है, खेलो इंडिया खेलो इंडिया स्पोर्ट्स गेम्स यानी कि यूथ गेम्स की बात करें, इसका मैस्कट क्या है जो होने वाला है जून में? धाकड़। कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करें तो दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम्स का मैस्कट क्या है? पेरी। क्या है? पेरी। ये याद रखना आप लोगों ने। और दोस्तों फीफा फीफा वर्ल्ड कप का मैस्कट क्या है? फीफा वर्ल्ड कप मैस्कट क्या है? लाओबे। ठीक है, जो एक आ, कह सकते हो वहां की यानी कि कतर के परिधान में है, आ, कह सकते हो अरबी परिधान में मैस्कट है। और दोस्तों फिर आते हैं आगे में, अगर हम पूछा जाए कि deaflympics का मैस्कट क्या है, तो दोस्तों deaflympics का मैस्कट है नीनो। क्या है? नीनो। क्या है दोस्तों? नीनो, याद रखना, जिसका मतलब क्या हुआ? Meaning priceless, worthy of appreciation, cheerful, happy, very lucky and auspicious. ये क्या है? ये मैस्कट है किसका? deaflympics का। ये याद रखना आप लोगों ने। तो दोस्तों अब बात आती है इवेंट एंड पार्टिसिपेशन की, यानी मैस्कट आपने पढ़ लिया, आपने मोटो पढ़ लिया, आपने सारा प्रीवियस हिस्ट्री और वर्तमान और पुराना यानी जो भी है सब कुछ आपने अपडेट किया। अब बात आती है इवेंट और पार्टिसिपेशन की। दोस्तों टोटल नंबर ऑफ कितने इवेंट कितने थे? 226 इवेंट थे। 18 स्पोर्ट्स में लोगों को पार्टिसिपेट करना था। ठीक है, 2349 एथलीट आए हुए थे पूरे वर्ल्ड से, और पूरे वर्ल्ड में कितने राष्ट्र ने इसमें पार्टिसिपेट किया था? 71 देशों ने इसमें भागीदारी की थी, यानी पार्टिसिपेट किया था, रिप्रेजेंट किया था इस deaflympics में। और दोस्तों आपको बता दें ये टोटल मेडल टैली है, आप देख सकते हो यूक्रेन 138 मेडल के साथ बासठ गोल्ड, बहुत बड़ी बात है इतने लोग। दूसरे नंबर पे यूएस रहा, तीसरे पर ईरान रहा और नौवें नंबर पे रहे हम लोग, यानी कि इंडिया का deaflympics 2021 जो समर ओलंपिक जो ब्राजील में हुआ था उसमें रैंक क्या थी इंडिया की? नाइन्थ रैंक थी। इंडिया ने टोटल कितने मेडल जीते थे? सत्रह। आप समझो 2017 में पांच थे और 2021 में यानी कि 21 वाले deaflympics में 17 मेडल थे, जिसमें आठ गोल्ड, एक सिल्वर और आठ ब्रॉन्ज मेडल था। तो दोस्तों ये आपको याद रखना है इतनी बातें यहां से।
तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये सारी चीजें क्लियर होंगी, कोई डाउट नहीं होगा यहां से। और आपको बता दें साथियों, आपका एमटीएस का बैच लाइव हो चुका है जो मॉर्निंग नाइन टू टेन चलता है टेन एएम पर। आप इसमें ज्वाइन कर सकते हो वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के, जहां पर हम आपका स्टैटिक जीके और करंट अफेयर रिलेट के, यानी कि उससे रिलेट करके जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सब डिस्कस करने वाले, ताकि आपका ये वाला भी पेपर अच्छा जाए एज लाइक यूडीसी मेंस, ठीक है। और दोस्तों हम बात करें इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की, तो दोस्तों इसका भी आपका एग्जीक्यूटिव का बैच चल रहा है, जिसमें हम लोगों ने इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री अभी कंप्लीट किया और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्या, आरबीआई। आरबीआई बेसिक से बिल्कुल, क्योंकि बेसिक बैंकिंग बोला है इसमें अपडेट करने के लिए, आईपीपीबी प्रोडक्ट बोला है, और तो और हम लोगों को जनरल अवेयरनेस यानी स्टैटिक के भी पोर्शन इसमें कंप्लीट करने, तो वो सब कंप्लीट करेंगे। तो आप ज्वाइन कर सकते हो वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के आईपीपीबी का बैच। और दोस्तों आपको बता दें बैंक महापैक आप ज्वाइन कर सकते हो, ये सारे बैच आपको एनरोल्ड मिलेंगे, अलग से लगाने की कोई जरूरत नहीं है आपको। आपको कोड याद रखना है Y three zero seven for maximum discount. दोस्तों उम्मीद करते हैं आपकी इस सेशन मजेदार लगा होगा। गाइस आज, आज आपसे क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ऑफ द डे क्या है आपके लिए? क्वेश्चन आपके लिए ये है क्या कि दोस्तों हम लोग बात करने वाले थे क्या कि आ, अगर हम क्वेश्चन आपसे पूछे कि दो हज़ार सत्रह में, 2017 में इंडिया ने, इंडिया ने 2017 वाले deaf ओलंपिक में इंडिया ने कितने मेडल जीते थे, टोटल कितने मेडल जीते थे? देखो ये तो पूछा नहीं जाने वाला पिछला मेडल, लेकिन बट फिर भी आपको जवाब दे देना है, अगर आपने ढंग से सुना होगा तो आपको याद होगा। गाइस फीफा का मैस्कट क्या है? फीफा का मैस्कट क्या है जो 2022 में वर्ल्ड कप होने वाला है फीफा का, ठीक है। फिर आते हैं दोस्तों आगे में बात करते हैं गाइस, अगला पॉइंट अगर हम बात करें विंटर, विंटर deaf ओलंपिक, दोस्तों विंटर deaf ओलंपिक सबसे पहली बारी किस ईयर में हुआ था, फर्स्ट टाइम किस ईयर में हुआ था? ये आपको तीन क्वेश्चन के आपको जवाब देने हैं और हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, bye, take care, have a great day, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. एक बार फिर से वेरी वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों।